अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक फिट फाट होंगे, सर्दियाँ एंजॉय कर रहे होंगे। तो जी आज का व्लॉग स्टार्ट हुआ है अर्ली मॉर्निंग से ही। तो जी अभी मैं हस्बैंड का यहाँ पे कर रही हूँ, लंच पैक कर रही थी और सब कुछ रेडी हो गया है, बस चाय रहती है, पराठा अंडा वगैरह उनका रेडी है, तो बस अब चाय बनती है तो फिर जी हस्बैंड को नाश्ता करवाती हूँ और लंच उनका पैक हो गया है और तकरीबन टाइम हो रहा है सवा सवा सात सात दस का इस तरह टाइम हो रहा था। साढ़े सात तक जो है ना हस्बैंड घर से निकल जाते हैं। और अभी देखें दिन जो है ना थोड़ा चढ़ गया है, मतलब इतनी ज़्यादा रोशनी नहीं आई, बाकी ये है कि सुबह का सवेरा जो है ना वो हो गया है। तो बस जी अब जो है ना दोबारा सोने की कोशिश करेंगे दोबारा नींद आ जाए। अच्छा मुझे अक्सर ऐसा होता है कि नींद नहीं आती दोबारा जो है ना, बड़ी मुश्किल से नींद आती है और कुछ करने का भी दिल नहीं करता उस टाइम, मतलब साढ़े सात के बाद। तो मिराल को ज़रा इग्नोर करें, बिल्कुल मेरे ऊपर चढ़ के बैठी हुई है। तो मतलब पहले मैं सोचती हूँ कि नहीं नींद नहीं आ रही ना तो चलो उठ के कोई काम करती हूँ, मगर ये है कि फिर उस टाइम दिल भी नहीं करता। अभी सर्दियाँ हैं तो बस दिल करता है कि बंदा जो है ना बेड में लेटा रहे और भले कुछ करे या ना करे। तो फिर बस जो है ना मोबाइल मैं नहीं चलाती कि अगर मोबाइल चलाऊँगी तो बिल्कुल नींद नहीं आएगी, तो मैं सोने की कोशिश करती हूँ। तो जो है ना कभी कभार सो जाती हूँ और कभी जाके साढ़े नौ तक नींद आती है और फिर दस बजे दोबारा उठ जाती हूँ। तो यहाँ पे जी अभी मैं रूम में आ गई हूँ और मैंने कहा चलो ना एप्पल खा लेती हूँ। अच्छा मेरा सुबह खाने पीने का बिल्कुल दिल नहीं करता, बिल्कुल सवेरे जब मैं उठती हूँ ना अर्ली मॉर्निंग, तो अभी मैंने पहले पानी तो मैं पी लेती हूँ भर के एक डेढ़ गिलास जितना मुझसे पिया जाता है, क्योंकि मैं जो है ना पानी बहुत ज़्यादा कम पीना शुरू हो गई थी। तो अब जो है ना मैंने कहा नहीं पानी ज़रा जो है ना ज़्यादा पीना है। और पानी आपको पता है सर्दियों में हम लोगों को प्यास नहीं लगती तो हम पानी कम पीते हैं, उससे डिहाइड्रेशन हो जाती है, स्किन इतनी ख़राब हो जाती है। तो अभी मैं जो है ना गिन गिन के पानी पीना शुरू कर रही हूँ कि इतने गिलास मैंने पीने ही पीने हैं। तो बस मैंने एप्पल ले लिया था ज़बरदस्ती के नहीं अच्छा होता है खा लेती हूँ, फिर जो है ना दिल नहीं कर रहा था, बड़ी मुश्किल से खाया। और जी अब दोबारा नाश्ता वाश्ता उठ गई हूँ, दोबारा से सुबह हो गई है हम लोगों की और सबको नाश्ता करवा दिया है। बर्तन भी धो के आ गई हूँ एंड में अपने और मिराल के लिए लाती हूँ, क्योंकि मिराल मैडम भी मेरी जैसी है, ये बिल्कुल जैसे सो के उठती है ना तो ये भी फ़ौरन से नहीं खाती, इसको चाहिए होता है आधा आधा से पौना घंटा चाहिए होता है फ़्रेश होने में। तो तब तक जो है ना मैं नाश्ता बना लेती हूँ घर बाकी घर वालों का, और जो है ना बर्तन वगैरह धो लेती हूँ, दूध बॉयल कर लेती हूँ, उसके बाद फिर मैं रूम में नाश्ता लेके आती हूँ। तो हम लोगों ने नाश्ता कर लिया है। उसके बाद ये दोपहर है। अच्छा अभी जो है ना फ्रूट्स वगैरह हुए थे तो मैंने जो है ना मैं खाने में बड़ी लेज़ी हूँ, तो फिर मैं इस तरह कट करके जो है ना ले आती हूँ कि चलो मिराल भी मेरे साथ खा लेगी। तो मिराल तो बिल्कुल बस खेल रही थी इसके साथ फ्रूट्स के साथ, बाकी जो है कि मैंने खा लिए थे। तो जी बाकी आप लोग बताएं कि आप लोग कैसे हैं, लाइफ में क्या चल रहा है। और यूट्यूब के ऊपर जो नए आए हैं मेरे सब मेरी फैमिली में नए सब्सक्राइबर्स आए हैं उनको वेलकम, और पुराने वाले जो है ना वो शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। मुझे बड़ा अच्छा लगता है जब आप प्यारे प्यारे से कमेंट करते हैं।
यहाँ पे ना मिराल के माशाल्लाह से दोबारा इतने बाल हो गए हैं कि उसकी ना छोटी सी पोनी बन जाती है। तभी मैंने उसकी पोनी बनाई थी तो बाहर वो खेल रही थी अपनी दादों के साथ, तो मैं वही रिकॉर्ड करने की कोशिश कर रही थी इसकी पोनी। इस तरह जो है ना फिर दोपहर में ये खेलती रहती है, मगर खेलती ऐसे है कि दो मिनट अगर बाहर खेल के आ, आ, खेल रही है ना तो एक मिनट इसका अंदर होगा, फ़ौरन से मुझे देख के जाएगी कि मेरी मामा क्या कर रही हैं, फिर जाके खेलेगी, फिर देखेगी। बस इसका सारा दिन ऐसे ही होता है, मेरे पीछे पीछे पीछे। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि आजकल जो है ना बहुत ज़्यादा पिकी ईटर हो गई है, कुछ भी नहीं खा रही, मूड पे होती है तो खा लेती है, वरना दो दो दिन नहीं खाती। तो मैंने कहा चलो आज इसको ना आलू पड़े हुए थे, मैंने कहा इसको फ्राइज़ बना बना के देती हूँ तो शायद ये शौक़ से खा ले। तो इसने मतलब खा लिए थे शौक़ से, किसी दिन होता है खा लेती है, किसी दिन बिल्कुल नहीं खाती। उसके बाद मैंने इसको फ़्रेश वगैरह भी करवाया है और उसके बाद ना मेरा दिल चाहता है इसकी ना दो पोनियाँ बनाती हूँ। तो मैंने इसकी ना <laughs> क्यूट सी दो पोनियाँ बनाई हैं, मगर मैं जाल है मैडम ने थोड़ी देर भी रहने दी हूँ, फ़ौरन से उतार के मेरे हाथ में पकड़वा दिया कि ये ले लें अपनी पोनियाँ। अच्छा, तो जो लोग वज़न कम करना चाह रहे हैं उनको मैं छोटी छोटी जो है ना टिप्स देना चाहती हूँ, जिनके ऊपर मैंने मतलब जब मैं वेट कम करती हूँ तो मैं उनके ऊपर अमल करती हूँ तो बड़ी जल्दी से हो जाता है। एक तो आपने पानी आठ से दस गिलास पीना है, भले सर्दी है गर्मी है, नहीं प्यास लग रही फिर भी पीना है, ठीक है। उसके अलावा आप जब भी बैठे ना स्ट्रेट बैठें, अपनी बैक को स्ट्रेट रखें। अक्सर आपने देखा होगा हम लोग झुक के बैठ जाते हैं, तो अगर आप वज़न कम कर रहे हैं तो इसमें बड़ी आपको हेल्प मिलेगी, आपने ना बिल्कुल स्ट्रेट बैठना है। बाकी इसकी जो है ना पूरी क्यों बैठना है क्या होता है ये मैं फिर किसी व्लॉग में बताऊंगी। और इसके अलावा तीसरी टिप ये है कि चीनी को अपनी लाइफ से निकाल लें और नमक को, नमक कम कर दें, निकाल नहीं सकते ज़ाहिर सी बात है, नमक कम खाना शुरू कर दें और चीनी जो है ना उसको हो सके तो बिल्कुल अपने ज़िंदगी से जो है ना निकाल दें वाइट शुगर को। तो उससे जो है ना आ, मतलब ये है कि जैसे अगर आप बिल्कुल नहीं छोड़ सकते तो थोड़ी कम कर दें, जैसे अगर दो स्पून ले रहे हैं तो एक स्पून पे आ जाएँ, एक ले रहे हैं तो हाफ़ पे आ जाएँ, आपको आदत हो जाएगी आहिस्ता आहिस्ता। तो ये टिप्स है ना, मतलब इन पे आप अमल कर लें, मतलब ये तैयारी कर लें। जैसे आप कह रहे हैं कि मैंने वज़न कम करना है, चाह रही हैं आप, तो आप पहले जो है ना एक हफ़्ता दो हफ़्ते इन पे अमल करना शुरू कर दें, उसके बाद जाके फिर जो है ना वो खाने पीने की बारी आएगी। तो अच्छा, और चौथी टिप ये है कि रोटी कम लें, सालन ज़्यादा लें, सालन में वेजिटेबल्स हों या चिकन है कुछ भी है, सालन आपका प्लेट में ज़्यादा हो, ये नहीं कि घी का भरा हुआ ऑयल का भरा हुआ सालन हो, अच्छा सा जो है ना वेजिटेबल्स वगैरह हों, जैसे आजकल गाजरें शाजरें ये वो, तो साग आजकल आया हुआ है, इसमें जो भी है, तो मतलब वेजिटेबल्स हैं या फ़िश है तो उसका पोर्शन ज़्यादा बढ़ा लें, चिकन भी है तो उसमें भी प्रोटीन है वो भी अच्छा है, रोटी कम ले लें और साथ में सैलड ले लें, खीरा है, चुकंदर है, इस तरह की चीज़ें ले लें, तो इससे भी आपका पेट भर जाएगा। और मतलब ये छोटी छोटी टिप्स हैं, इस पर अमल करके आप ना अपना वेट कम कर सकते हैं। जो लोग कहते हैं कि भाई हम लोग स्पेशल डाइट वगैरह नहीं कर सकते, तो वो इन पे अमल कर सकते हैं। तो जी मैंने बनाया था साग।
साग जो है ना वो मैंने नहीं बनाया था, मेरे हस्बैंड के फ्रेंड है, उन्होंने भेजा था हमें जो है ना वो कोई ना कोई भेज देता है, मेरे हस्बैंड के दोस्त वगैरह। तो उन्होंने भेजा था, काफ़ी मज़े का साग था। तो फिर बस जो है ना मैंने उसको तड़का लगाया था, जिस तरह दाल का तड़का होता है। तो मज़े का साग था, काफ़ी स्पाइसी था। तो अभी ना उस दिन मैंने मैकरोनी बनाई हुई थी जब, तो मैंने थोड़ी सी ना ज़्यादा थी तो मैंने बाउल में डाल के फ्रीज़ कर दी थी उबली हुई। मैंने कहा था चलो फिर किसी दिन जो है ना बना के खा लेगा बंदा, मतलब एक प्लेट जितनी थी। तो आज मेरा दिल किया कि चलो मैं मैकरोनी बनाती हूँ। और चिकन भी घर पे था, मैंने बिल्कुल एक बोटी लेके उसको श्रेड कर लिया, छोटा छोटा काट लिया, थोड़ा सा लहसुन उसका तड़का लगा के चिकन टिक्का मसाला और हरी प्याज तो मैंने रखी हुई थी, वो भर के जो है ना मतलब मैंने एक बाउल छोटा भर के इसके अंदर हरी प्याज ऐड कर दिया। और इसके अंदर कोई भी वेजिटेबल नहीं है, सिर्फ हरी प्याज है, थोड़ा सा चिकन है और सॉसेस वगैरह ऐड किए और केचप। इतना यमी, इतनी यमी, इतनी डिलीशियस थी ना, मैं आपको क्या बताऊँ कि मतलब उस दिन जो मैकरोनी बनाई थी ना उससे ज़्यादा ये वाली मज़े की थी, क्योंकि इसके अंदर सिर्फ हरी प्याज थी और बहुत सारी हरी प्याज थी। मुझे इतनी ज़्यादा मज़े की लगी और मेरे आले भी मेरे साथ इंजॉय की। अच्छा, इस तरह जो है ना आप मतलब मैकरोनी फ्रीज़ करके भी रख सकते हैं, हरी प्याज भी, तो आपका कभी दिल चाहे तो फ़ौरन से बंदा जैसे नूडल्स बनाता है दो मिनट में, उसी तरह पाँच मिनट के अंदर आप अपनी मैकरोनी स्पैगटीज़ बना के खा सकते हैं, मज़ेदार सी। तो मुझे ये आइडिया बड़ा अच्छा लगा कि बंदा फ्रीज़ करके रख ले और फिर जब भी दिल चाहे तो बना के खा ले। तो जी उसके बाद भी सारी रूटीन हो गई है ख़त्म। अच्छा, ये मैंने डिनर में बनाई थी, मेरा दिल चाह रहा था कुछ चटपटा सा खाने का, तो फिर मैंने अपने लिए बना ली थी। और अभी जो है ना मिराल खेल रही है। ये मेरा ब्यूटी बॉक्स है जो कि मुझे बरी में मिला था मेरे इन लॉज़ की तरफ से। अच्छा, इसके अंदर मैं मेकअप वगैरह तो बिल्कुल भी नहीं रखती, ऐसे ही खाली पड़ा हुआ है। और मिराल जो है ना इसके अंदर अपने टॉयज़ रख लेती है और खेलती रहती है इसके साथ। तो अभी मैं सोच रही हूँ ये बॉक्स अच्छा है, इसके अंदर जो है ना कोई चीज़ बंदा जो है ना रख ले, सॉक्स वगैरह इधर उधर होते हैं सारे। मैं सोच रही हूँ कि इसके अंदर ना अपने सॉक्स अपने हस्बैंड के मिराल के भर के रख लूँ और फिर जो है ना गुम नहीं होंगे। अच्छा, लोगों के बच्चे जो है ना चीज़ों को छेड़ते नहीं हैं, जो चीज़ पड़ी हुई है। मेरा पूरा ड्रेसिंग टेबल खाली है सिर्फ मिराल की वजह से। मिराल जो है ना कोई चीज़ अपनी जगह पे नहीं रहने देती और किसी चीज़ को जो है ना सही सलामत नहीं रहने देती, तोड़ देती है। तो जी आज का व्लॉग इतना सा था, मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।